जब भी रेखा और amitabh bachchan का नाम लिया जाता है तो सालों पुरानी इनकी प्रेम कहानी याद आ जाती है। और ये एक ऐसी प्रेम कहानी है जो कभी पूरी नहीं हुई। और आज हम आपको इन दोनों की प्रेम कहानी शुरू से अंत तक बताएंगे कि कैसे इनके प्यार की शुरुआत हुई और इनके प्यार का अंजाम क्या हुआ। दरअसल जब अमिताभ और रेखा की पहली मुलाकात हुई तब ये दोनों बॉलीवुड के एक बड़े नाम थे। एक तरफ amitabh bachchan अपने एंग्री यंग मैन की पहचान के लिए मशहूर थे और वहीं दूसरी तरफ रेखा जो अपनी एक्टिंग और खुद से जुड़ी कंट्रोवर्सीज के लिए मशहूर थी। माना जाता है कि दोनों के बीच प्यार की शुरुआत फिल्म दो अनजाने से हुई थी। ये इन दोनों के साथ पहली फिल्म थी। इस फिल्म से पहले ये दोनों एक दूसरे से कभी नहीं मिले थे, लेकिन इस फिल्म ने सब कुछ बदल कर रख दिया। कहते हैं कि शूटिंग के दौरान ये दोनों एक दूसरे पर अपना दिल हार गए थे। प्यार की आग दोनों ही तरफ लगी हुई थी। अमिताभ शादीशुदा थे, लेकिन कहते हैं कि इन सब के बावजूद भी वो रेखा के प्यार में पड़ गए। जब ये फिल्म रिलीज हुई तब से ये दर्शकों की पसंदीदा जोड़ी बन गई। दर्शक इन्हें बार-बार एक साथ पर्दे पर देखना चाहते थे और इन्हें भी लगने लगा कि अब इन्हें साथ में फिल्म करनी चाहिए, क्योंकि दर्शकों को ये काफ़ी पसंद आ रहे थे। इसके बाद निर्देशकों की छड़ी ही लग गई। सभी अपनी फिल्मों में इन दोनों को कास्ट करना चाहते थे और ये दोनों भी इसके लिए राजी हो गए। इसके बाद तो फिल्मों की लाइन ही लग गई। दोनों ने सुहाग, मुकद्दर का सिकंदर, राम बलराम और सिलसिला जैसी कई हिट फिल्मों में काम किया। माना जाता है कि इन दोनों के बीच में प्यार तो था, लेकिन इन दोनों ने कभी इस बात को पब्लिकली स्वीकार नहीं किया। किसी को इन दोनों के प्यार के बारे में पता ना चले, इसलिए दोनों ऐसी जगह पर मिलते थे जहां पर लोगों का आना जाना ना हो और वहां पर ये दोनों साथ में सुकून के कुछ पल बिताते। ऐसा भी कहा जाता है कि रेखा के दोस्त के एक खाली बंगले में वो दोनों मिला करते थे, लेकिन कहते हैं ना, सच छुपाए नहीं छुपता। और ये दोनों भी अपने प्यार को लोगों से ज़्यादा दिन तक छुपा नहीं सके और इन दोनों का प्यार सबके सामने आ ही गया। दरअसल बात उस वक्त की है जब amitabh bachchan गंगा की सौवत नाम की फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। इसी दौरान एक आलोचक ने रेखा को उनके सामने ही भला बुरा कह दिया। वो रेखा से बदतमीजी पर भी उतारू हो गया। ये देखकर अमिताभ को गुस्सा आ गया और वो खुद पर काबू नहीं रख पाए और उन्होंने अपना आपा खो दिया और यहीं से उन दोनों के प्यार के किस्से आम हो गए। इसके बाद तो इन दोनों के प्यार की भनक जया बच्चन को भी लग गई। उन्हें अपने रिश्ते पर मंडरा रहे खतरे का एहसास होने लगा था और इससे वो काफ़ी परेशान थीं। इसी दौरान ऋषि कपूर और नीतू सिंह की शादी का आमंत्रण उनके पास आ पहुंचता है। उस दौरान ऋषि कपूर और amitabh bachchan अच्छे दोस्त हुआ करते थे, तो उन्हें उनकी शादी में तो जाना ही था। और जब जया बच्चन उनकी शादी में वहां पर पहुंची तो वहां पे रेखा के अलग ही अंदाज देखकर सबके होश उड़ गए।
दरअसल यहाँ पर रेखा पहुँची अपने मांग में लाल सिंदूर लगाए और गले में चमचमाता मंगलसूत्र पहने। सभी ये देखकर हैरान थे, आखिर ये क्या हुआ, कहीं अमिताभ और रेखा ने गुपचुप तरीके से शादी तो नहीं कर ली। जया बच्चन भी ये देखकर काफ़ी परेशान थी और यहाँ पहुँचते ही रेखा किसी और से नहीं मिली बल्कि सीधा पहुँची amitabh bachchan के पास। amitabh bachchan भी रेखा को देखकर सब कुछ भूल गए, यहाँ तक कि वो पास में खड़ी अपनी पत्नी जया बच्चन तक को भी भूल गए और रेखा के साथ अपनी बातों में खो गए। amitabh bachchan के लिए ये सब तो बहुत ही आम था, लेकिन जया बच्चन को ये सब बहुत अजीब लगा। अमिताभ और रेखा के बीच बढ़ती नज़दीकियां जया बच्चन को खलने लगी थी। दोनों हर फिल्म के साथ एक दूसरे के और करीब आते जा रहे थे और ये सब जया बच्चन से देखा नहीं जा रहा था। इसके बाद जया बच्चन ने अपनी नाराज़गी amitabh bachchan से जाहिर करनी शुरू कर दी। दूसरी ओर रेखा भी बहुत परेशान थी क्योंकि उनका नाम मीडिया में काफ़ी उछाला जा चुका था। जैसे तैसे सबसे लड़ भिड़ कर वो दोनों फिल्म कर ही लिया करते थे। दरअसल जब फिल्म सिलसिला में amitabh bachchan, रेखा और जया बच्चन साथ में काम कर रहे थे तो उस वक्त भी रियल लाइफ और फिल्म की स्टोरी एक जैसी थी। प्यार के जगह में दोनों ही जगह पर दिक्कतें पैदा हो रही थीं। जब जया बच्चन ने रेखा और amitabh bachchan की नज़दीकियों को करीब से देखा तो वो समझ गई कि इस पर कड़ी रोक लगानी पड़ेगी और इसलिए जया ने इस फिल्म के बाद अमिताभ से साफ तौर पर कह दिया कि रेखा से दूर रहने के लिए और साथ में ये भी कहा कि वो रेखा के साथ कोई भी फिल्म ना करें और पारिवारिक दुविधा में फंसे amitabh bachchan भी कुछ नहीं कह पाए। फिर उन्होंने भी रेखा के साथ और कोई फिल्म करने से मना कर दिया और साथ में उनसे मेल-जोल कम कर दिया और धीरे-धीरे उन दोनों में दूरियां आ गई। इस तरह से ये खूबसूरत प्रेम कहानी अपने अंत तक पहुंच ही गई। तो दोस्तों, आप इन दोनों की लव स्टोरी के बारे में क्या कहना चाहेंगे हमें comment करके बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को Subscribe कीजिए।